भारतीय पहलवान vinesh Phogat को पेरिस Olympics में अयोग्य घोषित कर दिया गया है। फोगाट महिलाओं के 50 किलोग्राम कुश्ती इवेंट का फाइनल खेलने वाली थी, लेकिन उनका वजन तय मानकों से 100 ग्राम ज़्यादा पाया गया है। इसके बाद vinesh Phogat के ससुर rajpal rathi ने भारत सरकार और wrestling federation of India पर आरोप लगाया है। उन्होंने इसे एक षड्यंत्र भी बताया है। राठी ने इसमें भाजपा नेता और पूर्व सांसद Brijbhushan शरण सिंह की मिलीभगत का आरोप लगाया है। राठी ने एक निजी चैनल से बात करते हुए कहा कि विनेश के साथ राजनीतिक साजिश की जा रही है। 100 ग्राम वजन तो 10 मिनट में कम हो सकता है, ये एक षड्यंत्र है। उन्होंने कहा कि इसमें सरकार मिली हुई है और 100% इसमें Brijbhushan शरण सिंह और WFI की भी मिलीभगत है। उन्होंने आगे ये भी बताया कि बाल कटाने से ही 100 ग्राम वजन कम हो जाता है। एंकर के पूछने पर rajpal rathi ने सहमति जताई कि सपोर्ट टीम ने फोगाट की मदद नहीं की। उन्होंने कहा कि अगर 100 ग्राम वजन ज़्यादा था तो बाल क्यों नहीं कटवाए गए। राठी ने यह भी बताया कि फोगाट को सपोर्ट करने के लिए जो लोग उनके साथ गए थे उन्हें भीतर ही नहीं जाने दिया गया। बकौल राठी, विनेश ने कई बार कहा है कि उनके साथ साजिश की जा सकती है और अब वो साबित हो गया है। विनेश के ससुर ने इस घटना पर हिंसा की भी आशंका जताई है। उन्होंने कहा है कि लोग इकट्ठा हो रहे हैं, सड़क पर तोड़फोड़ होगी तो उसके लिए वो जिम्मेदार नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि वो अपने घर में हैं और बस अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। vinesh Phogat के ताऊ और गुरु महावीर फोगाट ने इंडिया टुडे से कहा है कि इस घटना से सारे देश को दुख पहुंचा है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि कुदरत ने जो लिखा है वो हो गया, सबको दुख है, लेकिन अब आगे की तैयारी करेंगे। अब तक 2024 की तैयारी थी, अब Olympics 2028 की तैयारी कराएंगे। उन्होंने कहा कि वजन बढ़ने के पीछे के कारण के बारे में उन्हें कुछ नहीं पता, विनेश से बातचीत के बाद ही कुछ बता पाएंगे। अब आपको बताते हैं कि आखिर इस पूरे मामले में Brijbhushan शरण सिंह का नाम क्यों आ रहा है। दरअसल पूर्व भाजपा सांसद Brijbhushan शरण सिंह पर महिला पहलवानों के यौन उत्पीड़न का आरोप लगा था। सिंह तब WFI के चीफ थे। बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक जैसे पहलवानों ने उनकी आलोचना की थी। हालांकि भाजपा नेता ने खुद को इस मामले में निर्दोष बताया था। 28 मई 2023 को vinesh Phogat को दिल्ली पुलिस ने हिरासत में भी लिया था। पिछले साल दिल्ली के जंतर मंतर पर पहलवानों ने प्रदर्शन किया। वो Brijbhushan के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे थे। इनमें साक्षी मलिक और vinesh Phogat भी शामिल थी। मई 2023 में नए संसद भवन का उद्घाटन होना था। इसी मौके पर नई बिल्डिंग की ओर मार्च कर रहे vinesh Phogat, बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक को दिल्ली पुलिस ने हिरासत में लिया था। इसके बाद पहलवानों ने कहा कि वो अपने Medal गंगा नदी में फेंक देंगे, लेकिन किसान नेता नरेश टिकैत के हस्तक्षेप के बाद उन्होंने ऐसा नहीं किया था। अभी तक इस मामले में यही सब नई जानकारियां सामने आई हैं। जो ससुर हैं vinesh Phogat के, उन्होंने गंभीर आरोप लगाए हैं। आगे जो भी नए अपडेट्स आते हैं, नई जानकारियां आती हैं, वो हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।